नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करेंगे जो हमारा क्लर्क की भर्ती थी hssc की एडवर्टाइजमेंट 5/2019 वाली, उस पर माननीय पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट में केस था, डिसीजन आया। आज फाइनल जो ऑर्डर था ना वो वेबसाइट पर अपलोड हो गया। इस ऑर्डर को मैं अभी वीडियो में भी कंप्लीट डिटेल में आपको सारी चीज़ें बताने जा रहा हूँ जो आपकी भर्ती को इन्फ्लुएंस कर रही हैं, प्रभावित कर रही हैं कि भी जो सेलेक्टेड कैंडिडेट है उनका क्या होगा, क्या वो हट जाएंगे, result रिवाइज होगा तो क्या इनको हटा दिया जाएगा जो ऑलरेडी सेलेक्टेड हैं, क्या पूरा प्रोसेस रहेगा, नया result कब तक आएगा, कितने दिन के अंदर जो कोर्ट ने ये एक्सरसाइज पूरी करने के लिए आयोग को बोला है। और हरियाणा सरकार पर आयोग पर कोर्ट ने जो है बहुत ज़्यादा मैं कह सकता हूँ फटकार लगाई है और उनका जो रवैया आज तक रहा है, सभी चीज़ों को यहाँ पर जज साहब ने रिमाइंड जो है आयोग को कराया है और एक बहुत बड़ा फाइन लगने से वो बचे हैं। बार बार रिक्वेस्ट की है सरकारी वकील ने, जब जाकर ये बचे हैं। तो इस ये जो ऑर्डर है ना, इसमें डिटेल से बात करेंगे एक एक पॉइंट पर। और फ्रेंड्स, ये जो आपका ऑर्डर है ना, ये 13 पेजेस का ये ऑर्डर है, डिटेल से एक एक पॉइंट पर बात करने जा रहे हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। जो भाई पहली बार चैनल पर आए सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। देखिए साथियों, एक बात तो मैं आपको बता दूं, 46 यहाँ पर आपकी याचिकाएं लगी हुई थी, 46 पिटिशनर थे इस केस में। और इसके बाद जो मेन हमारा पॉइंट है, पॉइंट नंबर 5 है, वो पढ़ लेते हैं। पॉइंट नंबर 5 में ये बता रहा है कि भाई एडवर्टाइजमेंट 5/2019 थी हमारी। और क्वेश्चंस की मैं बात करूं तो, अ, कमीशन ने 3 क्वेश्चन थे, serial number 42, 61 and 72 of question paper code book R, और question number 14, 33 and 44 code U, and question number 23, 43 and 54 paper code T at par with paper code A and final answer key of paper code question number 24, 62 and 9 respectively. तो ये वे क्वेश्चन थे। उसके बाद हम पॉइंट नंबर 6 पढ़ेंगे। इसमें क्या कह रहा है, further prayer is also to direct respondent commission to revise the final result. Final result जो आपका फाइनल result आया था 3/9/2020 को, उसको रिवाइज करने के लिए बोला है कमीशन ने। Result ऑफ वेटिंग कैंडिडेट जो 17/5/2021 को आया था उसको रिवाइज करने के लिए बोला है। आफ्टर रिवाइजिंग और correcting the final answer key of paper code R U and T of, of the petitioner. तो ये जो सेट है इनकी आंसर की को रिवाइज करने के बाद आपका जो पूरा का पूरा result है वो रिवाइज होगा, आपकी वेटिंग रिवाइज होगी, ये पॉइंट नंबर 6 में कहा गया है। उसके बाद पॉइंट नंबर 7 में भी क्या कहा गया है वो भी देख लेते हैं। पॉइंट नंबर 7 देखने लायक नहीं है, पॉइंट नंबर 10 में चलते हैं हम डायरेक्टली। पॉइंट नंबर 10 में क्या बोला गया है वो भी एक <clears throat> देखने वाली बात है जी। ये पॉइंट नंबर 10 है। इन एनी केस, ठीक है, in any case the impertinent result to say the least flies in the face of the stand taken in the return filed by commission cannot be sustained. It is accordingly directed that the commission shall carry out revaluation of all the candidate across board who had participated in the selection process and declare the result afresh and thereafter prepare a new merit list.
तो इसमें यही बोला गया कि भी दोबारा से आपको इनका क्या है रिजल्ट बनाना है और नई मेरिट लिस्ट बनानी है। पॉइंट नंबर ग्यारह में क्या कह रहा है वो भी देख लेते हैं। इसमें कह रहा है कि भाई चूंकि जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो इसमें पार्टी नहीं थी, तो इसमें पार्टी नहीं थी तो वो कह रहे हैं कि भाई जो समानता का अधिकार उसको अगर ध्यान में रखा जाए, in order to balance the equity it is made clear that they shall be allowed to continue in service. तो समानता के अधिकार को ध्यान में रखते हुए, इक्वालिटी के अधिकार को ध्यान में रखते हुए इनकी जो सर्विस है ना वो जारी रहेगी। ये चीज़ इसमें साफ-साफ लिखी हुई है। लेकिन subject of course to their being found meritorious on preparation fresh merit list, लेकिन ये सर्विस तभी जारी रहेगी अगर ये रिवाइज रिजल्ट में या फ्रेश जो आपका रिजल्ट आएगा उसमें मेरिट में रहते हैं तो। In case any of the candidate already selected does not make the cut as per the fresh merit list, कोई कैंडिडेट अभी सेलेक्टेड है और वो फ्रेश रिजल्ट में मेरिट में नहीं आता है तो उसको जो है he shall be issued notice prior to taking any adverse action. तो अगर आप इसके खिलाफ कोई एक्शन ले रहे हैं, इनको हटा रहे हैं क्योंकि मेरिट से बाहर हो गया, तो उनको एडवांस नोटिस देना पड़ेगा। जब तक, कहने का अर्थ यही है फ्रेंड्स, जब तक आपका रिवाइज रिजल्ट नहीं आता आप जो है नौकरी पर बने रहेंगे, लेकिन रिवाइज रिजल्ट में अगर आप कट ऑफ से बाहर जाते हैं तो आपको एक एडवांस नोटिस देकर जो है आपको नौकरी से, इसमें लिखा हुआ है कि एडवर्स एक्शन, कोई एडवर्स एक्शन लिए जाने से पहले आपको एडवांस नोटिस देना पड़ेगा। Needless to say such a candidate shall be liberty to seek appropriate remedy in accordance with law if so advised. उसके बाद हम पॉइंट नंबर थर्टीन पढ़ते हैं फ्रेंड्स। तेरह नंबर में क्या कह रहा है वो भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर बात आती है फिर सरकार पर क्या है फटकार लगाने की, सरकार पर जुर्माना लगाने की बात आती है। इसमें देखिए आयोग जो कोर्ट आयोग को यही कह रहा है कि भी जो याचिका करता है ना, जो पिटिशनर है, उसको एक तरीके से एक जगह से दूसरी जगह पर घुमाया गया है, उसके साथ अन्याय किया गया है। From one pillar to another pillar, यहाँ पर लिखा हुआ है the petitioner run from pillar to another pillar. तो अगर आप ऐसा करेंगे, ये आयोग की क्या एक आदत बन गई है। Various official of the commission followed by giving representation, जो रिप्रेजेंटेशन दी है याचिकाकर्ता ने कोर्ट में, तो उनसे ये प्रतीत होता है कि उसके साथ जो है गलत हुआ है, ज्यादती हुई है, उसको एक जगह से दूसरी जगह पर बार बार घुमाया गया है। पहले उसने एक याचिका लगाई, फिर उसने दो याचिका लगाई। और फिर पॉइंट नंबर फोर्टीन में कह रहा है what emerge is that it seems to have become a habit of the commission to commit such mistake. तो एक आदत बन गई है कमीशन की इस प्रकार की गलतियां करने की। Given the nature of litigation pending in this court wherein Haryana Staff Selection Commission is directly involved, और इससे पता चल रहा है कि जो hssc या कमीशन है वो इसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व है। Each time they come up with some moonshine defence, हर बार जब इनका रिप्लाई आता है तो हर बार इनका जो जवाब आता है ना, जो डिफेंस आता है, वो मून साइन डिफेंस आता है, जिसका कोई भी मैं कह सकता हूँ अर्थ नहीं है, कोई बगैर सिर पैर के क्या है ये जवाब लेकर आते हैं। One illustration is here in itself that due to malfunction of the software mistake happen on its own and personnel of the commission are not mistake happen on its own personal commission are not responsible. On the contrary, it is not a rocket science to observe that apparently preparation of a wrong answer key. तो कमीशन ने क्या किया है, अपनी गलती को दूसरे के कंधे पर डालने की कोशिश की है। इनके जो जवाब रिप्लाई होते हैं वो बिना सिर पैर के होते हैं, कोर्ट को गुमराह करने के होते हैं। तो जो जज साहब हैं काफ़ी गुस्से में थी, तो उन्होंने कहा, अगले पॉइंट में पढ़ते जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पॉइंट नंबर 17 में क्या कह रहा है वो देख लेते हैं। In the parting I may hasten to add this court was thought inclined to impose heavy cost but on the repeated request made by the learned state counsel. बार बार मैं हैवी कॉस्ट इन पे जो है फ़ाइन लगाने वाला था, लेकिन बार बार जो स्टेट काउंसिल उसने बार बार रिपीटेड रिक्वेस्ट की as a one time measure same are not being awarded but with a caution that in future. तो उन्होंने क्या है फ़ाइन तो नहीं लगाया, लेकिन एक ये बोल दिया कि फ्यूचर में अगर ऐसी मिस्टेक अगर आती है तो फ्रेंड्स क्या होगा, फ्यूचर में अगर ऐसी मिस्टेक आती है तो क्या होगा, फ़ाइन भी लगेगा, जो पिटिशनर की कॉस्ट है वो भी लगेगी, और तो और आपको सैलरी भी जो पुरानी देनी पड़ेगी। और फ्रेंड्स क्या हुआ है, ये पूरा का पूरा रिजल्ट दो महीने के अंदर जो है पूरे के प्रोसेस को दो महीने के अंदर रिवाइज़ करने के लिए यहाँ पर कोर्ट ने बोला है। देखिए इसमें ये भी लिखा होगा, After the revaluation is carried out, needless to say that the entire exercise of further round including scrutiny of documents shall also be carried out all over again. तो स्क्रूटनी ऑफ डॉक्यूमेंट से लेकर पूरा का पूरा प्रोसेस दोबारा होगा। It is made clear that in case after declaration of the fresh result those petitioner who make the cut and yet not appointed, अगर रिजल्ट रिवाइज करने के बाद इनकी ज्वाइनिंग नहीं कराई जाती, दोबारा अगर कोर्ट में आते हैं तो फिर आप पर बहुत ज़्यादा पेनल्टीज, बहुत ज़्यादा कॉस्ट, इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि ये सारी चीज़ें फिर आपके लिए बहुत हैवी हो सकती हैं। कोर्ट ने डायरेक्टली इंस्ट्रक्शन मैं कहूँगा से चेताया है यहाँ पर सरकार को भी, आयोग को भी, और मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पर दो महीने के अंदर पूरा का पूरा आपका जो रिजल्ट है वो रिवाइज़ करने के लिए बोला है। तो पूरा ये court order है फ्रेंड्स, जो आपको मैंने डिटेल से बताया। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।